आज असी तो हानू एक असरदार क्रेलू नुसका दसांगी, एन उसका अखाना रिलेटिड सब बिमारियानू ठीक कर देवेगा, इस दे नालनाल हर तरह दी कमजोरी, यादास दी कमी, सेरदर्द, तना अते नीद ना ओन दी समस्यानू भी ठीक कर देवेगा, एन उसका स्रीर विच अनर्जी पर देवेगा, इस ना अखान दी रोशनी वाद जावेगी, जे तो हाड़ियां अखान विच खुश्की होगी है, खारिश होंदी है, जां फिर पानी ओन दी समस्यारिंदी है, ता एस अब समस्यामा इस नुसके नल पिल्कुल ठीक हो जान गिया, वैसे ता समस्यामा इस नुसका बनोना किस तरह है, अते लेना किस तरह है, एस तो पहला जे तुसी सड़ा फेस्बुक अते यूट्यूब चैनल से त पंजाव हेल्थ सब्सक्राइब नहीं किता ता कर लो, एस नुसके लिए असी तेन जी ज़्यादा इस्तमाल करांगे, एक कटोरी स सौफ, एक कटोरी बदाम अते ताग्ये वाली मिश्री, एथे सिर्फ ताग्ये वाली मिश्री दा ही इस्तमाल करना है, एस नुसके लिए सबतों पहला सौफ नु थोड़ा जेह पोनलो, सौफ साथे पेट लिए बहुँ ज़्यादा फाइदे मांद हुन्दी है, ए पेट न खाने नु हजम करदी है, अते खून नु साफ करदी है, सौफ विच पोटेशियम, मेगनीशियम, जेंक, आयरन अते कौपर जेहे मिनरल्स पर पूर मात्रा विच पाई जान्दे हन, ए साधे स्रीर विच जम्मी होई चर्बी नु भी कट करदेंदी है, होन एस सौफ नु ए अते फाइवर भी पर पूर मात्रा विच पाया जान्दे है, जो साधे स्रीर नु अनर्जी दिन्दे हन, अते फाइवर साधे पेट नु ठीक राखदा है, बदाम देल ले बहुँ ज़्यादा फाइदे मांद हुन्दे हन, एक कलेस्ट्रोल नु कंट्रोल कर दे हन, होन ए तिन्नों चीजानु पीस के पाउडर बनालो, फेर एस पाउडर दा एक चमच, एक गिलास दोद विच मिला के रात नु सोंदे समिलो, तुसी चाहोता एसनु सवेरे नाश्ते विच भी ले सकते हो, जे तो हाननु दोद हाजम नहीं हुन्दा, त तुसी एस पाउडर नु गुंगुने पाणी विच, जा फिर लसी विच मिला के रात नु सकते हो, एस पाउडर नु हर उमर दा इंसान ले सकता है, एन उसका बहुत ही ज़्यादा फाइदे मन्द है, एस नुसके नाल अखा दी रोशनी बाद जावेगी, हाजमा तेज हो जावेगा, अते नीद ना और इस मस्या भी दूर हो जावेगी, एस नुसके नाल श्रीर दी हार तरान दी कमजोरी ठीक हो जावेगी, एन उसका एक वारी जरूर लेके देखो, उमीद है एन उसका तो हाड डेली फाइदे मन्द होवेगा, वीडियो देखन ले तानवाद